प्रिमुख व्यक्ति आईडल को तोड़ा जाता है प्रिति मा को तो उस पे बहुत सारे प्रिति क्रिया में मैसेज आते हैं अधिकतार जो मैसेज होते हैं वो प्रिति रोध के स्वरूप होते हैं बड़ी आग के साथ होते हैं और कुछ उसमें समझधार भरे भी हो सकते हैं ऐसा एक प्रसन आया कि जो भारत में खासतोर से जो बावा साफ डॉक्टर अम्वेटकर की मूर्तियां तोड़ी जाती हैं, उनके विशे में बताएं. सबसे पहले हमें ये समझना है कि जो मूर्ति का फिनोमीना है, मूर्ति को लगाने का या बनाने का वो क्या है? अगर हम ये समझ लेते हैं, तो हमें ये समझना आसान हो जाएगा, कि मूर्ति कौन तोड़ता है, क्यों तोड़ता है, क्योंकि अधिकतर केसों में मूर्ति तोड़ने वाले को ये पता ही नहीं होता कि वो तोड़ क्या रहा है, या वो क्या कर रहा है, क्योंकि उसको दिमाग म या उसके मन में या जो बात उसे बहुत पहले से बताई जा रही है उसका वो एक रिजल्ट होता है जो बात उसको तोड़ने के लिए प्रेरित कर रही है उस बात तक अगर वो पहुँच जाएगा तो वो कभी भी किसी की भी मूर्ती नहीं तोड़ेगा मूर्ति जो लगाई जाती है अगर हम यह समझ लें तो हमें यह समझ में आ जाएगा कि मूर्ति तोड़ने का भी फिनोमेना क्या है मूर्तियां भारत के अंदर तब बननी स्टार्ट हुई दुनिया के अंदर तब बननी शुरू ही आरम हुई पत्थर की खास तोर से जब तावा आ गया या लोहा आ गया उससे पहले जो बनती थी वो पिक्चर्स बनती थी 30,000 साल पुरानी पिक्चर्स भारत के अंदर मध्य प्रदेश में भीम बेट का नाम की जो जगए है वहाँ पर मिलती है आपको नेट पर मिल जाएंगी उसके पहले या उसके बाद लोग हाथ से या पेडों पे या पत्थरों पे या कहीं रेत पे या कहीं मिट्टी पे या मिट्टी की मूर्टी या मिट्टी की चित्रकारी वो सब चीज़े हैं क्योंकि मनुष्य ने जब सीक लिया उसकी चेतना आरंभ हो गई और समझदारी आरंभ हो गई तो वो अपनी कला में पारंगत होने के लिए ये सब काम करने लगा प्रारंभिक मनुष्य से लेके और आज तक भी प्रंप्रागत रूप से अपनी कला को आर्ट को सुधानने के लिए लोग हर तरह से प्रतिमाय मूर्टी पिच्चर कलाकारियां बनाते रहते हैं ये एक नेच्रल फिनोमिना है एक नेच्रल बात है मगर जो मूर्टी लगाई जाती हैं उनके लगाने के कुछ खास कारण है पहला कारण है पेड़ना के लिए यानि कि आप उस मूर्टी से पेड़ना लें वो आपके पिता की हो सकती है माता की हो सकती है या जिसने आपको कुछ किया है उसकी हो सकती है या जिसने देश और दुनिया के लिए कुछ किया है उसकी हो सकती है और वो आप पे गोर सत्रुकी भी हो सकती है जिसे आप से बहुत ज़्यादा इर्शा है उसकी भी आप बनवा सकते है उसकी बनवा के आप पैरों के नीचे या जमीन में गड़वा सकते है ऐसा इर्षा के कारण भी होता है प्रेड़ना दोनों तरह की होती है निगेटिव भी होती है और पॉजिटिव भी होती है सरद्धावस बनवा सकते हैं आपको किसे बहुत ज़्यादा प्यार हो गया और प्यार में आप इतने ज़्यादा गहरे चले गए तो सरद्धावस या अंद सरद्धावस आप उसकी पृतिमा या मूर्टी बनवा सकते हैं जो भी आपका उपास से है जिसको आप चाहते हैं या जो आपको बहुत अच्छा लगता है घ्रणावस भी बनवा सकते हैं ब्यापार के लिए बनवा सकते हैं ब्यापार के लिए मूर्टियां खईदने बेशने के लिए क्योंकि लोगों की भावना जोड़ी होती है वो किस तरह की मूर्टियां खईदना चाहते हैं किस तरह की बनवाना चाहते हैं अपनी अपने पिता की पड़ोसी की अपनी मा की बहन की या अपनी किसी प्रियतम की जो भी है जैसी भी मूर्तियां है वो बनवा सकते हैं और इसका खैदने बेचने का ब्यापार होता है और ब्यापार के लिए मूर्तियां बना के रखी जाती है और पर भी बनती है किर्टकिता प्रिक्ट करने के लिए बनाए जाती है किर्टकिता का मतलब है कि किसी ने आपको बहुत कुछ दिया और आप उसके पिर्ती अबलाइज्ट है और आप उसको किर्टकिता प्रिक्ट करना चाहते हैं तो आप इस्टैसु उसके जीते जी यानि मूर्ती उसके जीते जी बना के दे सकते हैं या बनवा सकते हैं या बाद में लगा सकते हैं और अपनी किर्टकता प्रिक्ट कर सकते हैं। साल दर साल ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो उनके जनम तित्थी पह या उनकी जो मरण तित्थी होती है उसके आगे अपनी किर्टकता या उसको सलूट करते हैं और वहां आके अपने सिद्धा सुमन और पित करते हैं अपनी निगा में उचा उठने के लिए आपने कोई काम किया है और आप चाहते हैं कि मैं विल्कुल उचा उठूँ और अपनी निगा में उचा उठूँ इसके लिए भी लोग अपनी प्रितिमा खुद बनवाते हैं और लगवाते हैं ताकि वो उपर की इस्तिती में उठते उसके जो अंग होते हैं, उन अंगों के वारे में, सरीर के अंगों के वारे में बताया जाता है, तो एजू के सर में बहुत सारी मूर्तियों के काम आती है, इसके अलावा कलात्मक दस्टी से जगे जगे आपको शहरों में, गलियों में, श्टीटों में, चुरायों में, कलात आत्मा मूर्तियां हो सकती हैं, जो आपको देखने में सुन्दर लगें, जो आपके दिल को अच्छी लगें, ऐसी भी आपको जगे-जगे चौरायों पर पूरी दुनिया के अंदर आपको मिल जाएंगी, मरुजने के लिए मूर्तियां बनाई जाती हैं, आपने देखा गुड़े-गुड़िया की मूर्तियां बच्पन में आपने खुब खरे दी होंगी, छोटी-छोटी होती है, सिपाही की मूर्ति है, या जजज की मूर्ति है, या किसी राजा की मूर्ति है, या दरवान की मूर्ति है, अलग गुड़सवार की मूर्ति है, ऐसी जो मूर्ति या कि जो मूर्तियां होती हैं वो दुनिया में परचलित हैं, उसके लिए भी बनाई जाती हैं, वर्चस्वे के लिए बनाई जाती हैं, या आप मूर्ति लगाएं, विजय चिन्न के रूप में लगाएं, या वर्चस्वे के लूप में लगाएं, या एक घोशना के रूप म में भी लगाते हैं सहीदों की लगाते हैं, यादगार की रूप में लगाते हैं जिसमें जो काम किया है उसके हिसाब से लगाते हैं अपना नाम अमर करने के लिए लोग लगाते हैं, क्योंकि वच्छत से वह होगा राजनितिक لाव के लिए यानि कि आपको लोगों को खुश करना है और उसके बदले में आपको राजनितिक लाव मिलेगा आपको कोई ना कोई फायदा होगा इसके लिए भी मोर्तियों के माल्य आरपन या मोर्तियों को उत्गणन बहुत जादा पूरी दुनिया में होते हैं और एतियासिक उद्देश से होते हैं एतियासिक उद्देश का मतलब है कि जानकारी स्वरक्षित रहे मूर्तियों के रूप में एतियास की जानकारी स्वरक्षित रहे और इस्तंब और मूर्तियां घोडे की, हाथी की, बैल की, ये सब उसने बनाई और जगे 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 उसने लगवाई वो आज तक भी स्वश्चित हैं और उनी से हम जान पाए कि समराथ असोग का जो राज था वो कितना अच्छा था ये मूर्ति लगाने के सारे कारण हैं कि लोग मूर्तियां क्यों लगाते हैं या क्यों बनाते हैं सब पिच्चर्स भी आती हैं जो पिच्चर्स होती हैं प्रिंटिंग्स होती हैं वह भी आती हैं अब मूर्ति तोड़ते क्यों हैं अब मूर्ति तोडने के कारण बड़े मरु आपको हजारों शाजकों की मूर्तियां डाउन करती हुई मिलेंगे मूर्ति से अगर उमीद आपकी पूरी हो जाए और मूर्ति आपकी उमीदों पर खरी ना उत्रे तब भी लोग मूर्ति का विसरजिन कर देते हैं उसको तोड़ देते हैं ऐसे मूर्ति के अंदर मूर्ति बहुत प्यार से बनाते हैं मेले के अंदर और उसको विसरजित कर देते हैं और मूर्ति से अगर उमीद ना पूरी हो तो अभी लोग मूर्ति को तोड़ देते हैं गुस्से में आगे मूर्ति अगर मनुस्य ने गड़ी है और ये बात मनुस्य को पता चल जाए कि जब छेनी आई, जब हतोड़ा आया, जब ताब आया, जब धातु कोई चीज आई, तब हमने पत्थर चिलना शुरूर किया और तब मूर्ती बनाई और ये मनुस्य ने बनाई है और आज भी मनुस्य ही इसको बनाता है, तो वो अगर ये जान लेता है, तो अभी वो मूर्ती को तोड़ देता है, खुद अपने हाथ से तोड़ देता है, और अगर मूर्ती से भेल लगने लगे, अगर ड़न लगने लगने लगे, तो भी मूर्ती को तोड़ देता है, क्योंकि मूर्ती से अगर कोई फाइदा ना हो, ढरामी हो या खराब हो जाए तो भी उसको तोड़ देता है मूर्टी का अगर चलन पुराना हो जाए यानि कि एक तरह की मूर्टी है और वो चलते चलते पुरानी हो जाए तो नई पीड़ी पुरानी मूर्टियों को तोड़ देती है या खतम कर देती है और नई तरह की मूर्टियां बनाती रहती है modern जो sculptures art है वो तेजी से आती जा रही है और पुरानी वाली जो art है वो लगबग खतम होती जा रही है ये सारी दुनिया के इंदा चलन होता है modern art आती रहती है पुरानी जो old art है वो side में चली जाती है वो historical हो जाती है मूर्टि से आपको चलने लगने लगे यानि मूर्टि में जो picture है जो image बनी हुई है उसका जो character है जो social character है या जो story character है अगर उससे आपको चल होती है इर्षा होती है जलन होती है तो अभी मूर्टि तूटती है और लोग उसको तोड़ते है बहुत caseों के अंदर खास वर से भारत में तोड़ने वाले को लालच या पैसा दिया चाजाता है और उसको कहा जाता है कि इसको खंडित कर दे या इसको भंजित कर दे या इसको कोई color लगा दे या इसको कुछ damage कर दे उसको पता है नहीं होता वो नशा करके पता करके और बेहुसी की हरत में वो मूर्तियों को तोड़ता है भारत में अधिकतर case इस तरह के हैं जो होता है या जो एक आदिकार वच्चस्वे को तोड़ना चायता है उसको भी होता है राजनतिक भैसे भी होता है अगर मूर्ति लगती है और उसका राजनतिक नुकसान हो तो भी मूर्तियां तोड़वाई जाती है भारत में मूर्ति तोड़ने के ये कारण है इत्यास एक कारण तो है क्योंकि इत्यास को अगर मिटाना हो तो मूर्तियों को और पत्थर पे जो लिखी हुए आलेक है या जो बनाया हुआ है उसको अगर आप मिटा देंगे तो वो इत्यास मिट जाएगा और नया इत्यास आप बनाए ना बनाए तो इत्यास मिटाने के लिए में मूर्तियां तोड़ी जाती है यह मूर्ती तोड़ने के कारण है और मूर्ती बनाने के कारण है अब भारत के अंदर जो डॉक्टर अमवेटकर की जो मूर्तियां है उनको तोड़ा जाता है क्योंकि बहुत सारी pictures ऐसी आती है, आती रहती है, क्योंकि मूर्तियां बनती भी रहती है, तूरती भी रहती है, ये बड़े एक अलग सी बात है भारत के अंदर, क्योंकि डॉक्टर अमबेटकर का जो character है, वो पूरी दुनिया में भारत जैसे बुद्ध के नाम से जाना जात को salute करती है, दुनिया की बड़े बड़े यूनिविस्टियों में उनके बश्ट लगने शुरू हो गया है, उनके पोश्ट लगने शुरू हो गया है, और आप ध्यान दीजे इस खास बात को, कि दुनिया में डॉक्टर अमबेटकर जैसा भारत में कोई और व्यक्ति नहीं जिसको लोग मानते हैं, दुनिया की विदवान, और दुनिया में भारत के अंदर, भारत में डॉक्टर अमबेटकर जैसा कोई दूसरा विदवान भी नहीं है जिसे दुनिया माने, आप पूरी हिष्टि उठा लेजिए, आप पूरी हिष्टि उठाएंगे, तो आप यह में डॉक्टर अमबेट करी वो वेक्ति हैं जिनकी विद्वता को जिनकी नौलिज को जिनके ग्यान को जिनकी एजूकेशन को जिनकी जानकारी को जिनके करेक्टर को जिनके वेवार को जिनकी आदत को जिनके काम को क्योंकि उन्होंने दुनिया में उस समय 6 करोड लोग का एक उसको follow बहुत सारे लोग करते हैं तो ये छवी जो है ये छवी इतनी बड़ी छवी है ये अगर कोई आदमी उसको तोड़ता है तो ये लाजमी है कि आप उसको ये नहीं बता पाए कि डॉक्टर अम्बेट कर भारत के हैं भारती हैं जैसे आप भारती हैं वो कहीं भार के नहीं है दुनिया की किसी दूसरे देश के नहीं है और उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जो दुनिया को नुकसान पहुचाता हो भारत की दबाद छोड़िये भारत को तो उन्होंने बहुत फायदा दिया है नहीं बताया, आपने नहीं बताया कि डॉक्टर अम्बेटकर पूरी दुनिया के हैं आप नहीं बता पाए कि डॉक्टर अम्बेटकर पूरे भारत के हैं आप डॉक्टर अम्बेटकर को बहुत छोटा करके अपने तक सीमित रखना चाहे थे हैं इस बात से लोगों को परशानी होती है कि आप डॉक्टर अंबेटकर जैसी विसाल छवी को लोगों के दिलों तक नहीं इस्थापित कर पाए मूर्तियों का पूजन नहीं करना चाहिए कुछ लोगों ने डॉक्टर अंबेटकर की मूर्तिया लगा के और सर जुका के परणाम करते हैं लेट जाते हैं डॉक्टर अंबेटकर ने अपने जीते जी बहुत लोगों की पिटाई छड़ी से की जो उनके पैर चुना चाहते थे पूजा के वो बुरुद थे मनुस्यर व्यक्ति पूजा के बिलकुल बुरुद थे ऐसे ही बुद्ध के अंदर बुद्ध ने भी अपनी मूर्तियों के लिए कभी नहीं कहा लोगों ने उनकी मूर्तियां बनानी सुरू कर दी और उनकी पूजा भी सुरू मुझे ने कहा था कि अगर मुझे से मिलना हूँ तो जो मैं लिखके जा रहा हूँ या जो मैंने बताया है या जो त्री पीटरक में है आप उसको देखना मैं दिखाए दूँगा अईसी डॉक्टर अमबेट करके हैं जो वॉलिम्स हैं जो किताब हैं उनको देखना चाहिए उनको पढ़ना चाहिए दुनिया में मूर्ती तोड़ने का और मूर्ती पूझने का कोई चलन आज की डेट में नहीं आ नहीं है आपको ध्यान होगा कि मुहम्मद मुस्तफा सलललाहु अलाही वसलम जो थे उन्होंने काबा से 360 मूर्तिया निकाल कर भार फैंकी वहां मूर्ती पूझा होती थी और वहां बहुत ज़दा आडंबर और अंद्विस्वास था वो मूर्तियां दुनिया के इंदा चाओ तरफ फैली और वहां से वो तूटती रहती है और बनती रहती है डॉक्टर अंबेटकर ने या बुद्ध ने या जितने भी संथ हैं उन्होंने कभी नहीं कहा कि आप उनकी मूर्ति बनाईए उनकी मूर्ति लगाईए और उनकी मूर्ति को पूझिये आपको उनकी बात माननी चाहिए अगर आप डॉक्टर अंबेटकर के अनुज़ाई है तो आप उनकी 22 प्रितिग्याओं को देख लीजिए अगर आप उनको पढ़ना भी नहीं चाहते या आप उनको नहीं पढ़ पा रहे हैं या आपके पास समय नहीं है तो 22 प्रितिग्याओं में यानि 22 जो कमांडमेंट्स हैं इन 22 कमांडमेंट्स में आपको सारी बातیں वो मिल जाएंगी जो डॉक्टर अंबेटकर ने जीवन भर सीखने के बाद आपको दी है ताकि आपका जीवन सुख में रहे और सुखी रहे अगर आप उन 22 प्रितिग्याओं को मानते हो तो आपको मूर्टी लगाने की आवशक्ता नहीं है फिर भी अगर अगर आपने कोई मूर्टी लगाई है और वो मूर्टी तूटी है तो आप शांत रहिए पहला काम आप कीजिए कि आप इसको ज़्यादा मत फिलाईए क्योंकि अगर जिसने मूर्टी तोड़ी है वो चायता है कि आप उग्र हो जाएं वो चायता है कि आप परिसान हो जाएं वो चायता है कि आप जगणें उसे खुद बड़ा ताज्यूब होगा, अशर होगा कि ऐसा क्या हो गया, कि यह मूर्ती तोड़ी भी और मैंने कहीं पिट्रिक्या नहीं होई बगर मूर्ती तूटी है अगर आप उसकी कारवाई नहीं करेंगे तो सामने वाले की हमत पड़ेगी वो फिर उगर भी हो सकता है इसलिए कानून रूप में, सम्विधान रूप में आप अपने गाओं, अपना तहचील, अपना बलॉक या अपना जिला या आपका इस्टेट जो भी है वहाँ जो भी कारवाई बनती है दस-पांस समद्दा लोगों को इखटा करके और पॉलिस को वहाँ सुरक्षा देनी पड़ेगी और वहाँ जो विवस्ता होगी याई जो कानूनि विवस्ता होगी या और उसे यहाँ यहाँ ही है इसको संग्यान में लाएई औरिसको बता दीजिए के ऐसा हुआ है वहां आसपास की लोग है उनसे अपील कीजिए कि dr.ंbitkar ने कोई आपका नुकसान नहीं किया है और हमने भी नहीं किया है इसलिए आप अपने आपको परिशान ना करें और की मूर्ति को ना तोड़ें ऐसा request कीजिए आपके अच्फ काम है कोई काम है क्यों कोई किसी को गाली दीजिए नहीं कर दो जी क्योंकि आपको पता नहीं है और आपको पता भी है तो आप शान्त रहिए क्योंकि वैर से वैर शान्त कभी नहीं होता तोड़ने वाले को ये पता ही नहीं है कि वो तोड़ क्या रहा है क्योंकि तोड़बा कोई और रहा है उसके मन में किसी ने ये बात भरी है कि डॉक्टर अंबेटकर अच्छे नहीं है किसी ने ये बात भरी है कि डॉक्टर अंबेटकर कुछ लोगों के हैं किसी ने भरी है कि डॉक्टर अंबेटकर से हमारा बड़ा नुकसान हुआ है आप उनसे पूछिए क्या डॉक्टर अंबेटकर ने आपका कोई नुकसान किया क्या देश का कोई नुकसान किया क्या डॉक्टर अंबेटकर ने दुनिया कोई नुकसान किया क्या डॉक्टर अंबेटकर का करेक्टर खराब है क्या Dr. Ambedkar ने जो बाते हैं पूरी दुनिया में लिखी है और बताई हैं जो लोग पढ़ रहे हैं रिसर्च कर रहे हैं उसमें एक भी बात खराब है क्या Dr. Ambedkar संतों के संत नहीं है क्या उनको बोधी सत्व की उपादी नहीं मिली हुई है बोधी सब्त की उपादी बहुत बड़ी होती है बुद्ध से एक नमबर कम है उनसे पूछे के विस्वरतन क्यों बोलते हैं छे करोड़ लोगों का उध्धार करने वाले अकेले विक्ति को विस्वरतन दुनिया में बोलते हैं तो आप जब उनसे प्रसंद करेंगे तो आप पाएंगे कि उनकी आँखें नीची हो जाएंगी क्योंकि उनके पास कोई रियनी नहीं है उनके मन में ये जानकारी भरी है कि डॉक्टर अमेटकर से हमारा बड़ा नुकसान हो गया डॉक्टर अमेटकर ने ये किया उनसे पूछिये कैसे नुकसान हुआ है कैसे आपको घिरना है क्यों आपको दिक्कत आ रही है क्या दिक्कत है तो किसी के पास एक सिंगल भी जवाब नहीं मिलेगा इसके बाद आप क्या करेंगे आपको अगर गुस्सा आता है तो आप उस गुस्से को समझदारी में बदलिए और आप वहाँ डॉक्टर अमेटकर की जो कितावे हैं खास तोर से एनिलिसन ओफ कास्ट है या भगवान बुद्धुन का धम है या जो सम्विधान है ये तीन कितावें इंपोर्टेंट हैं उनका पठन पठन बढ़ाईए आप कसम खाईए कि हमारी ये स्टैचू टूटी है तो हम अपने 20 लोगों को और पढ़ाएंगे अपने आसपास के 50 लोगों को और पढ़ाएंगे और बताएंगे वहाँ सिक्षा का जन जागरण अभिहान चला दीजिए हपते बहर तक दो दिन तक तीन दिन तक आप वहाँ डेली पठन पाठ कीजिए और डेली समझीए और समझाईए जानकारी आप बढ़ाएंगे तो नेक्स टाइम वहाँ कोई मूर्ती तोड़ने के बारे में सोचेगा नहीं बलकर मूर्ती का सहयो करेंगे और हो सकता है कि जिन्होंने तोड़ी है वो शर्मिन्दा हों और वो खुदी मूर्ती को ठीक करें आप ये बात मान लीजिए कि डॉक्टर अमबेटकर के करेक्टर में उनके काम में पूरी दुनिया के लिए पूरे भारत के लिए जितनी देश भक्ती और जितनी दुनिया की भक्ती और जितना बड़ा काम उन्होंने च्छे करोड़ लोगों को जमीन से उठागे उपर किया है वो एप्रिशेबल है आने वाले समय में जैसे इसको बुद्ध की धर्ती बोला जाता है भारत को वैसे ही इसे अमेटकर की धर्ती के नाम से दुनिया में पहचाना जाएगा दुनिया की कोई ताकत अच्छे काम को कभी नहीं रोक पाती आप खुद भी रोकना चाहेंगे कि डॉक्टर अमेटकर को रोक दें अप रोक नहीं पाएंगे बेसक आप उनकी अनुयाई है तब भी क्योंकि काम जिसका अच्छा होता है, जो संत होता है उसे दुनिया चाहती है एक सिधांथ है कि जो डॉक्ट्रव के अंदर जो भाई जिसको बोलते हैं वो होता है जो कातलों का कातल होता है वो भी अपनी बेहन के लिए सज्जन विवक्ती ढूंता है कि इसका रिस्ता सज्जन परिवार में इमानदार परिवार में हो जाए डॉक्टर अमबेटकर की छवी बहुत इमानदार, बहुत सज्जन बहुत त्याग शील, अपने चारों बच्चे उन्होंने त्याग दिये सारा परिवाद त्याग दिया बहुत कुछ लेल दे सकते थे मगर उन्होंने इस भारत को उठाने के लिए क्योंकि डॉक्टर अंबेटकर ने एक बात इसपस्ट कही थी कि जब तक जातियों का विनास नहीं होगा, जब तक इस देश से गरी भी नहीं मिटेगी, जब तक ये नीचे के पड़े हुए जो लोग हैं, जब तक ये पड़ लिखके उपर देश के लिए काबिल और देश के पलर नहीं बनेंगे, भारत अमरीका चीन से टक कर नहीं लिए सकता, ये बात बल्कुल सच है, दमैसो कोई नहीं नहीं कर सकता इसलिए अगर मूर्ती तूटती है तो आप ज़्यादा उग्रो ना हो और शांत रहें और अपनी कारवई करते रहें धन्यवाद